भारत एक प्राचीन देश है हमारे देश की संस्कृति में जीवन चर्या में जानवर भी ऐसे ही सामिल है जैसे कि वो भी हमारे परिवार का हिस्सा हो हमारे भुजुर्ग तो यह बोलते हैं कि वे वेजुमान जानवर जिनकी भासा को हम मनुसे समझ नहीं सकते वह भगवान की तरफ से हमारे लिए संदेश लाते हैं अगर जानवरों के वेवहारों का अध्यन किया जाए होनी अनहोनी के विविद आयामों को जान सकते हैं उदाहरण के लिए कुट्टे या बिल्ली का रोना हमेशा से ही बुरा या अनिस्ट होनी के संकेत के रूप में देखा जा सकता है जब भुकंप या अन्य प्राकेति का अपदाएं आने वाली होती हैं तो धर्दी के अंदर रहने वाले जानवर वेचैन हो बाहर आ जाते हैं जानवरों के अंदर प्रकेत को समझने की असीम छमता होती है हमारे घर में रहने वाली घरेलो छिपकली मानों सब्वेता के सुरू से ही हमारे पुर्वजों के साथ रहती आई है हमारे महान पुर्वजों ने उसके रहने वा मानों सरीर पर गिरने के बाद पढ़ने वाले प्रभावों का ब्यापक रूप से अध्यन किया और कुछ निस्कर्सों पर पहुंचे वैसे तो यह चिपकली दिखने में बेहत दरावनी होती है और किसी को भी पसंद नहीं आती लेकिन यह हमारे भविश्य का संकेत देती है चिपकली का मनुस्य के सरीर पर गिरने और मनुस्य पर पढ़ने वाले प्रभाव का विश्तिरत वर्डन सकुन सास्त्र में किया गया है अगर चिपकली आपके मात्य पर गिरती है तो इससे संपत्ति मिलने की संभावना होती है अगर वह आपके गरदन बन कीती है तो इसका यह मतलब है कि आपको यस मिलेगा दाहिने कान पर छिपकली गिरने से आप भुसर की प्राप्ती होगी बाएं कान पर छिपकली गिरने का मतलब आयू वरिद्धी से है नाग पर छिपकली गिरने का मतलब है कि आपका जंद भाग्योदय होगा बाये गाल पर छिपकली गिरने का मतलब है कि पुराने मित्र से मुलाकात होगा दाहिने गाल पर छिपकली गिरना यानि आपकी उम्र बढ़ेगी मुख पर छिपकली गिरना यानि मदुर भोजन की प्राप्ती होगी अगर आपके गले पर छिपकली गिरती है तो इसका मतलब है कि सत्रू का नास होगा कमर के बीच में अगर छिपकली गिरे तो आर्थिक लाब मिलता है पेट पर चिपकले गिरने से अभूसर की प्राप्ति होती है नाभी पर चिपकले गिरने से मनोकामनाएं पूरी होती है मुः पर चिपकले गिरने का मतलब सम्मान की प्राप्ति है दाहिनी भुजा पर चिपकले गिरने तो धन लाब मिलता है बाएं भुजा पर चिपकली गिरने से संपत्ती छिनने की आसंका बढ़ जाती है दाहिनी हतेली पर चिपकली गिरने से कपड़े मिलते हैं बाएं हतेली पर चिपकली गिरने पर धन की हानी होती है दाहिने कंदे पर चिपकली गिरने पर विजय की प्राप्ती होती है जबकि बाई तरब चिपकले गिरने का मतलब रोग का दस्तक देना है, दाहिनी जांग पर चिपकले गिरने से सुक मिलता है, वहीं बाई जांग पर चिपकले गिरने से दुखी दुख यानी सारी रिक पीडा होती है, दाहिने गुटने पर चिपकले गिरने से यात्रा का सैयो बाएं गुटने पर चिपकली गिरने का मतलब बुद्धी की हानी है। कोई भयावा गटना हो सकती है। बाएं पर चिपकली गिरने का मतलब है कि धन हानी होगी। यदि चिपकली आपके बालों पर गिरती है तो इसका मतलब रित्यू सामने खड़ी है।